Hello and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ हाल ही में एक बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो चुकी है बीबीसी की एक डॉक्यूमेंट्री को लेकर। यहाँ पर आप देख पाओगे भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने ये कहा है कि बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री है प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऊपर, ये colonial mindset दिखाता है इनका। इनको आज भी लगता है कि ये लोग भारत पे राज करते हैं और जो भी डॉक्यूमेंट्री बीबीसी ने बनाई है ये अपने आप में एक प्रोपेगेंडा पीस है, ये अपना नैरेटिव भारत में पुश करना चाहते हैं। और ये इशू मैं आपको बता दूं कि यूके में भी अभी कंट्रोवर्सी में होगा और सिंस Indian Government ने यहाँ पर स्टेटमेंट दे दी है, डेफिनेटली इस बात पर कंट्रोवर्सी उठेगी यूके में। ऋषि सुनाक पर भी प्रेशर आने वाला है इस इशू को लेकर। ना पहले यहाँ पर जान लो कि बीबीसी ने किया क्या है। बीबीसी की फुल फॉर्म है ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन और इसको फंड करती है यूके की गवर्नमेंट। बीबीसी कोई प्राइवेट चैनल नहीं है, सीएनएन, आज तक या फिर एबीपी न्यूज़ द्वारा एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ। बीबीसी को डायरेक्टली फंडिंग मिलती है यूके की गवर्नमेंट से। अब बीबीसी ने क्या किया कि इन्होंने दो पार्ट की सीरीज बना दी, इसका नाम है इंडिया द मोदी क्वेश्चन। और इस सीरीज में ना 2002 में जो गुजरात में दंगे हुए थे उस पर फोकस किया गया है। और सिंस प्राइम मिनिस्टर मोदी उस वक्त थे गुजरात के चीफ मिनिस्टर, तो इनका रोल क्या था, इन्होंने क्या किया, इस पर इन्होंने पूरी डॉक्यूमेंट्री बना दी है। नाउ देखो 2002 के जो दंगे थे गुजरात में, इसको लेकर ऑलरेडी बहुत सारी मूवीज, बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज, किताबें लिखी जा चुकी है और इंडिया में आप देखोगे तो बहुत लंबी इस पर लीगल कार्रवाई भी हुई थी। एंड में हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट ने कंफर्म किया कि बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर मोदी को मिलती है क्लीन चिट गुजरात दंगों के केस में। मगर जो बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री है फिर यहाँ पर क्वेश्चन रेज करना चाहती है उस वक्त की गुजरात गवर्नमेंट पर। मेन देखो पॉइंट बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री का यहाँ पर यह रहने वाला है कि बीबीसी ने उस वक्त के यूके के जो फॉरेन सेक्रेटरी थे जैक स्ट्रॉ, उनसे इंटरव्यू लिया और जैक स्ट्रॉ ने अपने इंटरव्यू में यह कह दिया कि ये लोग यूके के लोग उस वक्त इन्वेस्टिगेशन जांच पड़ताल कर रहे थे कि PM Modi का रोल यहाँ पर क्या है, क्या इन्होंने दंगे रोकने की कोशिश करी नहीं करी। तो ये आप कह लीजिए हाईलाइट है इनकी डॉक्यूमेंट्री की कि देखिए उस वक्त के यूके के फॉरेन सेक्रेटरी जो है, जो आज के समय बाय the way power में नहीं है, इन्होंने देखो क्या कह दिया। और सिंस बीबीसी इंडिया में एक पुराने घाव को वापस उजागर कर रहा है, जो बहुत ही अनफॉर्चुनेट दंगे हुए थे उनके बारे में फिर से डॉक्यूमेंट्री बना रहा है, हिंदू मुस्लिम्स की यहाँ पर बात कर रहा है इंडिया में, तो कई लोगों ने इंडिया में ये कहा बीबीसी को कि तुम हो ब्रिटिश ब्रॉडकास्ट कॉर्पोरेशन, तुम लोग चर्चिल पर डॉक्यूमेंट्री क्यों नहीं बनाते? PM Modi पर ऑलरेडी इस इस पर्टिकुलर इशू को लेकर, जैसे मैंने आपको बताया, बुक्स, किताबें दुनिया भर की इस पर डॉक्यूमेंट्रीज बन चुकी है। अब एक एडिशनल डॉक्यूमेंट्री दुनिया भर में, वर्ल्ड ओवर में ब्रॉडकास्ट करके क्या साबित करना चाहते हो? तो कई लोगों ने यहाँ पर यह कहा कि चर्चिल पर डॉक्यूमेंट्री बनाओ कि ब्रिटेन द चर्चिल क्वेश्चन, क्योंकि आपको पता होगा कि भारत में कई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, जैसे कि शशि थरूर साहब ये कह चुके हैं कि विंस्टन चर्चिल के हाथों में उतना ही खून है जितना दुनिया के वर्स्ट जेनोसाइडल डिक्टेटर्स के हाथ में है। फॉर एग्जाम्पल जर्मनी का हिटलर या फिर चाइना का माओ जेडोंग। मगर क्या यूके इस बात को एक्सेप्ट करता है? नहीं। यूके आज भी चर्चिल को प्रमोट करता है एक हीरो की तरह। अभी हाल ही में हमने देखा कि जब बोरिस जॉनसन यूके के पीएम थे, इन्होंने लिटरली चर्चिल के नाम का अवार्ड भी दिया जेलेंस्की को रशिया से लड़ने के लिए। तो ये तो खैर इंडिया में कई लोगों ने सोशल मीडिया पर यह क्वेश्चन उठाया कि चर्चिल पे डॉक्यूमेंट्री क्यों नहीं बनाते, आपका सारा फोकस, ज़्यादातर फोकस इंडिया पे ही क्यों रहता है और वो भी नेगेटिव तरीके से इंडिया को दिखाते हो आप। और ऑलमोस्ट सेम बात यहाँ पर मेंशन करी है भारत के विदेश मंत्रालय ने। इंडिया की फॉरेन मिनिस्ट्री के जो स्पोक्समैन है अरिंदम बागची, इन्होंने ये कहा कि पहली बात तो इस डॉक्यूमेंट्री बनाने के डिसीजन में दिखती है लैक ऑफ ऑब्जेक्टिविटी और एक Colonial mindset दिखता है कि हमारी कॉलोनी, अच्छा यहाँ पर क्या हुआ था 2002 में, इनका कोर्ट वगैरह जो भी कहे हम लोग बताएंगे कि हम क्या सोचते हैं कि 2002 में क्या हुआ था, हमारे उस वक्त के फॉरेन सेक्रेटरी ने क्या कहा था। तो इंडिया में जो विदेश मंत्रालय के स्पोक्समैन हैं इन्होंने आगे ये भी ऐड किया कि ये जो डॉक्यूमेंट्री है ये ये भी दिखाती है कि बीबीसी एक नैरेटिव पुश करना चाहता है आगे, बेसिकली PM Modi के अगेंस्ट ये नैरेटिव पुश करना चाहते हैं। और इसलिए आज के समय भारत का विदेश मंत्रालय भी सोच रहा है कि इनको क्या जरूरत आन पड़ी कि 2024 में भारत में होने चुनाव, ये 2023 में अब इन्होंने ऐसी डॉक्यूमेंट्री बनानी स्टार्ट कर दी है। टाइमिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इंटरेस्टिंगली यूके में ही जो कई इनके बड़े पॉलिटिशियन हैं वो आज के समय निंदा कर रहे हैं इस डॉक्यूमेंट्री की। और रही बात यहाँ पर जैक स्ट्रॉ की, क्योंकि पूरी जो डॉक्यूमेंट्री है ना, देखो अब कुछ ऐसा तो है नहीं कि इनके पास बीबीसी के पास यूनिक इन्फॉर्मेशन होगी, जो पुरानी एक फुटेज हमने ऑलरेडी देख रखी है काफ़ी बार मूवीज़ में, डॉक्यूमेंट्रीज में, वही फुटेज रिप्ले करेंगे। मेन डॉक्यूमेंट्री में इनका सेलिंग पॉइंट है जैक स्ट्रॉ की कमेंट। अब उसको लेकर भी भारत के विदेश मंत्रालय ने कमेंट करी है। हमारे देश के विदेश मंत्रालय ने यह कहा है कि जैक स्ट्रॉ की कमेंट के बारे में हम क्या कहें, वो जो इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहे हैं, किसी रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, ये कोई यूके की इंटरनल रिपोर्ट होगी, इसके बारे में ऑब्वियसली इंडिया को पता तो है नहीं, और ना रिपोर्ट ये कभी यूके ने दुनिया के सामने रखी है। और बहुत ही बेसिक बात यहाँ पर यह भी है कि जैक स्ट्रॉ उस वक्त फॉरेन सेक्रेटरी थे यूके के, ये भारत में इन्वेस्टिगेशन, इंटेरोगेशन, इंक्वायरी, इनका कोई कॉलोनियल राज तो है नहीं यहाँ पर, हमारा खुद का जुडिशियल सिस्टम है, वो बताएगा हमको कि इन दी एंड जजमेंट क्या है। तो भारत सरकार ने जैक स्ट्रॉ की जो कमेंट्स रहेंगी इस डॉक्यूमेंट्री में, इसको भी डिसमिस कर दिया है। अब आप यहाँ पर पूछोगे मगर बीबीसी वैसे ये सब डॉक्यूमेंट्रीज बनाएगा भी क्यों? देखो मैं आपको सिंपली ये बात बताता हूँ कि चाहे न्यूयॉर्क टाइम्स हो, बीबीसी हो या फिर कोई और फॉरेन न्यूज़ आउटलेट हो, उनको ये पता है कि इंडिया के बारे में नेगेटिव कवरेज करने से ना न्यूज़ बनती है बहुत सारी। तो बीबीसी को भी देखो आज के समय प्रॉफिट चाहिए। रिसेंटली हमको पता लगा है कि बीबीसी ने जॉब कटिंग करी है, बहुत से लोगों को नौकरी से निकाला है। दुनिया भर में वेरियस लैंग्वेजेस में जो इनका ब्रॉडकास्ट पहले आया करता था रेडियो में, वो भी कट बैक किया है। कई कंट्रीज से बीबीसी पुल बैक कर चुका है, क्योंकि अब ब्रिटेन की सरकार से इनको इतनी फंडिंग नहीं मिल रही जितनी एक टाइम पे मिला करती थी। नहीं तो बीबीसी का टारगेट ये था कि ये नेटफ्लिक्स को चुनौती देंगे। ये लिटरली बीबीसी कह चुका है। इनका टारगेट था कि ये नेटफ्लिक्स को चुनौती देंगे, मगर अब ये कह रहे हैं कि जो यूके की सरकार ने फंडिंग कट कर दी है ना, इसकी वजह से बीबीसी कंपीट नहीं कर पाएगा नेटफ्लिक्स से। तो अब ये देखिए ऐसी डॉक्यूमेंट्रीज बनाया करेंगे कंट्रोवर्शियल, जिसको देखने के लिए लोग इनके प्लेटफॉर्म पे जाए, इवेंचुअली इनकी मेंबरशिप परचेज करे। और वैसे आप अगर देखो तो भारत में बीबीसी लंबे समय तक रहा है कंट्रोवर्सी में। आपको बताना चाहिए 2017 में ना बीबीसी पर पाँच साल के लिए बैन लगा था भारत के सारे नेशनल पार्क से, क्योंकि इन्होंने काजीरंगा नेशनल पार्क पे एक मूवी बनाई, उसमें पोचिंग इंडिया में कैसे होती है वो सब दिखा रहे थे। तो भारत सरकार ने कहा कि ये मूवी इंडिया की इमेज को डैमेज करती है, तो पाँच साल के लिए बीबीसी पर उस वक्त बैन लगा था शूटिंग करने से from all the national parks. फिर बीबीसी ने हाल ही में जिस तरीके से कश्मीर में आर्टिकल 370 हटने पर जो रिपोर्टिंग करी थी, उसको लेकर भी काफ़ी लोगों ने बीबीसी की आलोचना करी। मगर एक लार्जर क्वेश्चन यहाँ पर यह आना चाहिए कि क्या भारत सरकार को रिस्पॉन्ड करना चाहिए बीबीसी की ऐसी डॉक्यूमेंट्रीज पर, क्योंकि बीबीसी काफ़ी बार ना भारत सरकार के रिस्पॉन्स से और ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर लेता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो बीबीसी की एक डॉक्यूमेंट्री आई थी आज से कई साल पहले, इंडियाज़ डॉटर, ये जो निर्भया रेप कांड हुआ था उस पर इन्होंने डॉक्यूमेंट्री बना दी थी और इनिशियली इस डॉक्यूमेंट्री को कोई अटेंशन नहीं मिली। जब ये डॉक्यूमेंट्री इंडिया में बैन हुई उसके बाद दुनिया भर में डॉक्यूमेंट्री ये वायरल हो गई और कई इसको अवार्ड मिले, बीबीसी को काफ़ी प्रॉफिट हुआ। और आप कह लीजिए बीबीसी ने उस वक्त एक फॉर्मूला समझ लिया था कि ये अच्छा तरीका है, इंडिया एक बड़ा कंट्री है, इन पर रिपोर्टिंग करके ये काफ़ी आगे तरक्की कर सकते हैं। और रही बात यूके और इंडिया रिलेशंस की, इस पर एक और वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूँ कुछ ही देर में, क्योंकि यूके में भी बहुत कुछ हुआ है। यूके के पार्लियामेंट में इस बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को लेकर हंगामा हो गया, ऋषि सुनाक को काफ़ी कुछ बोलना पड़ा, तो उस पर एक अलग वीडियो आएगी, वहाँ पे मैं जो अलग पूरा टॉपिक है वो कवर करूंगा। और हाँ, मैं आपको ये भी बता दूं कि unacademy का एक बहुत ही स्पेशल ऑफर स्टार्ट हो चुका है upsc एस्पिरेंट्स के लिए। आप अगर unacademy का बेसिक कोर्स परचेज करते हो तो ऑप्शनल आपको फ्री मिलेगा। नीचे कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे यहाँ पे आपको करना है क्लिक और यहाँ पे आप देख पाओगे अगर आप 18 महीने या फिर 24 या 36 महीने का कोर्स करते हो परचेस, तो मेंस और प्रीलिम्स के साथ आपको ऑप्शनल का कोर्स बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। और उसके अलावा आपको 20 जनरल स्टडीज की बुक्स भी मिलेगी एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो टोटल यहाँ पे आपकी सेविंग्स हो रही होगी फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज की। ये ऑफर सिर्फ एक हफ्ते तक चलेगा और इस ऑफर को अवेल करने के लिए यहाँ पे जो प्रोमो कोड का सेक्शन है यहाँ पे आपको डालना है PD10 और प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। एक तो मैसिव यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिलेगा, उसके अलावा आपको ऑप्शनल का सब्जेक्ट और जो बुक्स हैं ये भी मिलेगी free of cost. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.